प्राइम टाइम के पहले एडिशन में आपका स्वागत है इससे पहले कि मैं प्राइम टाइम के शुरुआत करूं कुछ खास बातें आपसे करनी और बतानी बेहत जरूरी है प्राइम टाइम में सुमार से शुरीवार लगातार मैं आपके साथ में रहूँगा आपके बीच में रहूँगा आपको मुझसे बातचीत करनी है और आपके सवाल मैं लगातार उठाता रहूंगा और प्राइम टाइम विद राशिद में आपके वो सवाल उठाए जाएंगे जो प्रदेश के लिहाद से बहुत जरूरी है और प्रदेश की बुनियादी सुविधाओं के लिहाद से बहुत जरूरी है और आज के प्राइम टाइम के इडिशन के शुरुआत एक ऐसे मसले के साथ या यूं कहें कि एक ऐसे सवाल के साथ जो 22 करोड उत्तर प्रदेश की जनता के लिए और लगभग एक करोड देभूमी यानि उत्तरा खंड की आवाम के लिए बहत जरूरी है अब सोच करके देखि जिसकी आबादी 22 करोड है लेकिन बीमारों की श्रेणी से निकलने के लिए लगातात तरप रहा है और तरसता जा रहा है एक ऐसा प्रदेश और हमारे साथ एक पूरा पैनल मौजूद है इस पूरे पैनल के साथ में बाच्चीत करेंगे अफदेश कुमार वरिश्पत्रका मैं आपके साथ में शुरुआत करना चाहूंगा उत्तरप्रदेश जिसकी साक्षरता दर 79.72 फीसद एक लाग 58,396 स्कूल जबकि आबादी 22 करोड एक लाग से जादा स्कूलों में सिर्फ एक टीचर एक टीचर के भरोसे चला है स्कूलों में यूपी दूसरे नंबर पर है और यूपी में 49 बच्चों पर सिर्फ एक टीचर है और ऐसे में यूपी को विकास की जरूरत है या रंग बदलने की जरूरत है और ये रंग क्या राज़नीती की चाशनी में लपेट करके एक मुलम्मा चढ़ाने की जरूरत है इस रंग को राशित बाई देखिए आप किसी भी रंग से करें लेकिन अगर विकास करें तो प्रश्ण नहीं उठेंगे आप किसी भी रंग से विकास कर दें आप लोगों को सिक्षा दे दें लोगों को रोजगार दे दें उनको मजदूरों को मजदूरी दे विरोजगारों को संकित दी हैं वर्तमान सरकार ने उसमें कहा है कि साब हम बाबा गोरक नाज जी की बंधु सिंग जी की और बाबा गंभीर नाज जीवनिया अभी कख्षा 6 से लेकर के कख्षा 8 के पाठ्यक्रों में अभी और शामिल करें तो हमारा प्रश्णिया पर यह उठ रहा है कि एक तरफ तो वर्तमान के शिक्षा मंत्री जो कि उत्तर प्रदेश के उपमुख्य मंत्री हैं और पूरी भारती जनता पार्टी की सरका यहां से लेके केंद्र तक के कह रही है कि उत्तर प्रदेश में वही शिक्षा नीती लागू होगी वही किताबे लागू होंगी जो एंसी आर्टी की किताबे हैं तो क्या वर्तमान की सरकार ने एंसी आर्टी से इस पाठ्यक्रम में बदलाव को लेकर के कहीं कोई विचार तो यहां पर किस तरीके से आप क्या करना चाह रहे हैं वैज्जानिक ध्रश्टी कोन आपका बच्चों को लेकर के क्या है आपने जैसे अभी इसकूलों की स्थितिया बताई अपी तो आप बच्चे मैं आपको बताओं बीएड टीटी वाले बच्चे हैं 12,460 जिनको सिर्फ नियुक्ति पत्र देने हैं उनको लेकर के आज तक एक नियुक्ति पत्र नहीं दिया गया है आपने कहा कि साब हम डेड़ से दो लाग तीचरों की भरती करेंगे बीएड और टीटी के सारे टीचर हमारे भरती हो जाएंगे शिक्षा मित्रों को लेकर के आप कजीब किसम कश्मकस में फसे हुए हैं तो यहां पर आपने शिक्षा नीती को पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया है और उसके उपर आप भगवा चड़ा रहे हैं तो निश्चित तौर पर आपके सवाल भी वाजीब होंगे जनता के सवाल भी वाजीब होंगे डेड़ से दो लाग तीचरों की कमी से जूसता हुआ उत्तर प्रदेश अगर बेसिक शिक्षा पर इस तरीके की बात करेगा जहां पर की वैग्यानिक द्रस्ट को नहीं रहेगा तो निश्चित तोर पर आप हैं हमारे मित्र हैं बहुत अच्छा लिखते हैं अवदेश यह मारे साथ में अवदेश जी उत्तर प्रदेश को जरूरत किस बात की है रंग बदलने की है सियासत का चरित्र बदलने की है बिजली सड़क पानी की है शिक्षा की है या फिर किसी और चीज की नहीं आपने जि तो क्या मैं सन्यासी हो जाओंगा अच्छा ना तो आज की तारीक में सियासदा हो जाते हैं वो जो कि भगवा भगवा मुलम्मा जिसके उपर चड़ा हुआ होता है इसलिए मैंने पूछा तो यह तो महत्पुर्ण वात है ना कि उत्तरप्रदेश सरकार को जो बहुमत मिला थ देश अपराद को खत्म करने का सुषासन के लिए सिक्षा समाजिक आर्थिक विकास के लिए अगर आप वो करेंगे तो आपका अपने आप जन समर्थन बढ़ेगा अगर वो काम नहीं होगा और टॉल रंग देंगे ऑफिस रंग देंगे सोचाले रंग देंगे अगर इसम इसमें हो आपका सवाल है कि हार रंग भगबा यह मुझे लगता है इसी कि परनती है कि देश में। उत्तर प्रदेश में एक बहुमत मिलने के बाद बहुत सारे नीचे अस्तर के अधिकारी करमचारी उपर बालों को यह लगता है कि हम इससे सायद भार्तियनता पाटी नेता को खुष कर देंगे यह करने से और बाकी काम सायद पीछे रह जा रहा रहा है तो यह दुरुभाग पुरन है में से पक्ष में कता ही नहीं हो सकता हूं कि हर दो ही मैं यहां को बता अगा सुझाहिए मुझे क्या जनसंग की सभाटना से पहले यह और इंट अःप मैं वान गे वजके में बолता हूँ जारों मार्खों साल पहले तक का आप इतियास उठा करके देखिए देखिए रंगों का क्या होता है कोई न कोई रंग किसी न किसी चीज का प्रतीक होता है हमारे देश में पुरातन काल से अगर आप देखेंगे सबसे ज्यादा सौम में सबसे ज्यादा जो है अगर अच्छा किसी रंग को माना ग लखने आपके बाई तरफ भी मुझे कुछ भगवा दिख रहा है क्या लखनाओ में कुछ नया भगवा हुआ है नहीं हुआ थोड़ा दिखाईए कैमरा घुमा कर दिखाए आप लखनाओ की रगरग में भगवा बसा हुआ रासित जी चुकि भारतियंता पार्टिंग में काराले पे हुँ यहां भगवा कोने के सियासत शुरू हुई थी जब मुकमंत्री योगी आदितना पूर्शी समाले तो भगवा तौलिया ढूंड के लाया गया था लोग भवन में उसके बाद एनेक्सिक को भगवा किया गया फिर हाज हाउस को भगवा किया गया जब हाज हाउस को भवाल मचा उसके बाद उसरा रंग बदल दिया गया तो भगवा रंग जरूर सांसी का प्रतिक है ऐसा भारतियंता पाटियों काते जरूर है लेकिन जब इसमें सियासत का प्रिफा करना तोड़ा रंग तदू करता है कि भारती जनतां पार्टी के तुर्ट प्रें कि एक एक रिपोर्ट दिखाता हूं गटी दिलुचस्प है और भागोह राजनीती में किस तरीके से भगवा राजनीती के चश्मे से देखा जाए यह यू कहें कि जैसा कि अभी मिश्टरा जी कह रहे थे मिश्टरा जी यह कह रहे थे कि बहुत बार अती उत्सा के शिकार हो जाते हैं जो सरकारी मुलाजिम होते हैं और सियासदानों को खुश करने के लिए यह का हैं कि निजाम को खुश करने के लिए या पर निजाम के माताद जो काम कर रहे होते हैं उन्हें खुश करने के लिए वो भगवा रंग देने की कोशिश करते हैं लेकिन असल में मुझफवन अगा टोल पर हुआ क्या है जब टोल से आप गुजरते हैं तो उसे भगवा पर रंग देने की कोशिश क्यों की गई है आप एक बार ग्राउंड रिपोर्ट देखिए रियाल्टी रिपोर्ट देखिए उसके बाद फिर से मैं अपने मेहमानों के बीच चलूंगा इस टोल प्लाजा पर पहली नजर में कुछ खास नजर नहीं आता लेकिन ध्यान से देखेंगे तो पता चलेगा कि ये यूपी की राजनीती में भगवा करण का एक और सबूत है पस भगवा, आमबेटकर की मूर्ती भगवा, स्कूल भगवा और सियम आवास भी भगवा यानि देश के सबसे बड़े सुबे को भगवा रंग में रंगा जा रहा है सवाल है कि योगी सरकार में ये भगवा करण क्यों हो रहा है जब कि उत्तरप्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने के लिए अभी विकास को लेकर एक लंबा रास्ता तै करना बाकी है इसलिए प्राइम टाइम विद्राशिद में आजका सवाल कि क्या योगी का विकास रत अपना रास्ता भटग गया है और इसलिए आप जो टेक्स लिखा हुआ देख रहा है कि रंग दे तुमोहे भगवा और आज की तारिक में उत्तरप्रदेश में इसी तरह का गाना चल भी रहा है सुरेंदर राजपूत कॉंग्रेस के प्रवक्ता और सबसे बड़ी बात है कि सुरेंदर जी बहुत दिल्चस बोला करता है सुरेंदर जी एक बात ये बताएगा अगर भगवा रंग ही रहे हैं आपको दिक्कत क्या है कि आप weंद तो कोई दिक्कत निइ राशित भाई हमने तो कहा ना मेरा तो ओपनिंग कमेंट ही था कि हमें अगर आप विकास दे रहे हाँ और भगवेधारंग से दे दे रहें तो हमें आण दिक्कत नहीं है यहा na पर प्रस्णि यह हag नहीं कि हम हम्हांWhy विकास देदीजी हमें रोजगार देदीजी हमारे बच्चों को रोजगार देदीजे 5-5.5 लाग पद खाली पड़े हुए हैं और करोड़ों बच्चे सडक पर घूम रहे हैं आपको बताओ दो लगबग 1.5 लाग पुलिस की भरतियां आप कह रहे हैं कि आप करेंगे लेकि इनको दियुक्तिया करनी थी उसमें आपका पेपर आउट हो गया CRPF से लेकर के बाकी तमाम जगों पर पेपर आउट हो गये डेड़ लाग भरति पुलिस की आप बोलते हैं आपके पास सिरफ संस्थान में 12,000 एक साल में करना पुलिस के सिपाईयों को भरति करने की क्षमता है डेड़ लाग आप कहां से कर देंगे आप उत्तर प्रदेश की महिलाओं के प्रति अपराद में 37 से 42 परसेंट की वरद् से रहें लेकिन गन्ना किसानों के भुकतान के लिए आपने एक रूपिया नहीं दिया कहते हैं कि साथ 30 लाग बफर कटन बफर स्टॉक करने के लिए हम पैसा दे रहें आज मुझे अच्छा लग रहा है कि अवधेश जी भी बड़ी अच्छी भाशा हमी लोगों की भाशा आप विकास की भासा बोल रहा है शाय हिए अगर अन्य उस पर भी हमारे साथ ऐसे बोले तो शाय हो सबसकता है योगी जी करन लेंगे कन बाते हैं यहे चाहना की अच्छा लग रहा है आज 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 अगरे आज आज अच्छा लग लगा रहा है अरे-डेश आज हमें सच में बहुत अच्छा लग रहा है अच्छा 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 एक सब्सक्राइब करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा असल में ऐसा है कि सुरेंद राजपुत जी जो है वो तो मेरी पर्टिपनिया करते रहते हैं और मुझे उसमें कुछ भी बुरा नहीं लगता है मेरे बारे में सबको अपनी धारना बनाने का अधिकार है लेकिन हम लोगों का धर्म पत्रकाडिता है वो जो भी सच लया करेंग तो वो ब्यभार में भी तो कहीं दिखना चाहिए कि क्या है वो तो मुझे नहीं दिख रहा है तो वो के बल रंग रंगने से ये इसका कोई मतलम नहीं है उसमें उर्जा खर्च करना बलकि उससे भारतिये जनता पार्टी के खिलाब वित्रिशना पैदा होगी जो आकरे सु अपरात पर ध्यान दिया जाए अभी टोल रंग देने से हमको ये समझ में नहीं आता है कि टोल को हम भगवा रंग में रंग देंगे किसी स्कूल को भगवा रंग में रंग देंगे हम सरकारी ओफिस को भगवा रंग में रंग देंगे उससे क्या अंतर आ जाएगा उत्तर उत्तर प्रदेश की मुख्य उसका अधार क्या है उत्तर प्रदेश का मुख्य आधार किर्शी है किर्शी के छत्र में अगर किसानों के लिए सुविदा का काम हो किर्शी वहां समुन्नत हो किर्शी पर आधारी तुद्योग लगें गन्ना किसानों का समय पर भुगदान हो अ एक अतिवाद का दियोतक है इससे बाहर निकल के सरकार वो अगर सरकार को हिंदुत से इतना ही प्रेम है तो एक उत्तर प्रदेश सरकार का रीट लेकर सुप्रीम कोट में जाये राम जनमुमी को लेकर उसकी तो कोई चर्चा नहीं है जो काम करना है तो चनते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में एक बात कही जाती है कि यहां पर विकास का एक अर्थरशास्त्र हुआ करता है एक अर्थरशास्त्र जो कि सोशल इंजिनियरिंग के पैमाने से जब हो करके चलता है तो सियासत के रंग बदलने लगते हैं और जब रंग बदलने लगत हैं तो फिर उसके बाद यह समझ लीजिए कि शायद चुनाव आसपास ही है और उत्तर प्रदेश में अगर एक कभी डॉक्टर रामबेटकर अगर भगवा हो रहा है या फिर अगर टोल प्लाजा भगवा हो रहा है या फिर हर दोई है प्रदेश की जडरूरत क्या है भगवा या विकास पहले प्रात्मिक्ता तो भगवा है और जब भगवा होगा तब विकास होगा सुनील जी आप क्या बात कर रहा है आपके लिए विकास से भी उपर भगवा है सुनील जी आपके लिए विकास से उपर भगवा है पहले भगवा है आपके लिए शिक्षा नहीं है, आपके लिए रोजगाद नहीं है। आपके लिए महेंगाई चली जाएंड ये नहीं है। आप बहुत विवाधास्पत बयान दे रहे हैं। सुनील जी आप विवादासपत बयान दे रहे हैं और ब्हारती जनता पार्टी का अच्छा यानि भार्ती जंता पाटी का ये कहना है कि उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर अगर 69 प्रतिशत है अगर 69 प्रतिशत है तो उतनी ही रह जाए पहले भगवा करण होना चाहिए यानि यूपी में अगर साले तीन लाग शिक्षकों की कमी है तो वह कमी पूरी ना हो पले भगवा एस्कूल में कर दो सेहत के तौर पर डॉक्टर ना बिलें डॉक्टर की कमी की वजह से लोगों की ओ जाए लेकिन ऑक्सीजन को पहले भगवा कर दो आप यही चाहते हैं भगवा का मतलब तो प्रभू से है, भगवा का मतलब तो भगवान से है, भगवा क्या है? जो हमारे सादू संत है, हमारे मठादिस है, मठ मंदिर है, और आपका हमारे आदी संक्राचारिये हैं, और हमारे भगवान के रूप में जो हम देखते हैं जिसको, वो भगवा में ही सबसे पहले भगवा है जहां से जनमे हम लोग तो उस में दोरा है नहीं है कुछ भीर, सुरेन से इंगलाटपु जी उपी में 20,000 लोगों पर एक डौक्टर है, सुनियेगा, इूपी में 20,000 लोगों पर एक डौक्टर है, एक टीचर के भरोसे में 1 लाग से ज्यादा इस्कू पर गड़ा बरने का कई अल्टिमेटम भी दिया हुआ था वो गड़े भी नहीं भरे गए इन सभी मसलों को छोड़कर सुनील भराला के लिए अगर आज की तारीख में कोई वाकई में मुद्दा है तो उनके लिए भगवा है विकास के पैमाने बैग बरनर पर हैं सुनील भराला बड़े अच्छे आदमी है इनका बस चलेगा तो यह जो गन्ने की पतिया है उनको भी भगवा कर देंगे सबजियां है जो वहां पर पालक और लौकई और तुरही है इसको भी भगवा कर देंगे यह तो इनका बस नहीं चल रहा यकरंगी फूल यह लोग चाह है लुकी बैंगान वनियां तूरी है जो यह सबकुछ भगवा कर देंगे क्या अधिनके आं horse रही हमें त्यू को बिल्कुल सुरेंद्र जी की बास से में सहम मैं मैं भाजी बोल रहा हूँ आ तही बात को है को पुषिए आजहनी है न हला यह बात पोछ लिजेगा इनसे है अगर शुरेंडर जी को टेली विजन से हटा करके अगर आप पूछोगे तो यह प्रार्त मिक्ता भगवा बताएंगे लेकिन इहां टेलीजन में बैठे हैं इनकी पार्टी के अजन्डे में नहीं है इनकी पार्टी के इसके विरोती है तो है यह ऐसे भारतियंदा पार्टी के प्रवक्ता को बैठा है उत्त मध्य प्रदेश में 2003 से भारतियंदा पार्टी की सरकार है उसको कहीं सौचाले भगवा रंग में रंगने की जरूरत नहीं पड़ी किसी सरक को भगवा रंग में रंगने की जरूरत नहीं पड़ी फिर भ अच्छे प्रवक्ता को बेठा हुआ है कह रहे हैं बागवा कि यही दिती है वो छोड़ी है यह में लिए ब्रेकिंग न्यूस है यह मेरे लिए हिटलाइन स्टोरी है कि मेरे शो में बैट करके बीजेपी का एक एक मेता नहीं यह कहा है कि प्रदेश के विकास से जादा उनके हर एक रूप में है तो आप सिर्ण देने में ही क्यों विश्वास कर रहा है है यह तो इन्ट तो सफेद कुर्दा कर आख़े हुए यह सोचने का अंतर सुरेंद्र जी का हो बाल्ट का तो यह सोचने का। mới नेताओं का हो सकता है। देकिन परप्रक्रण से लेकर नेता तक भगवा के परती स्रॉद्दा है. इसमें हम कुइय संकोच निहीं करते ना beide संकोच करेंगे। हम निश्चीत रूप से कहरा चाहते हैं कि इस रश्टी की रचना है तो भगवा से रश्टी की रचना है और जब रचना के साथ हम है तो भगवान को हम मानने वाले लोग हैं भगवान स्री राम को मानने वाले लोग हैं यह तो जब इनकी पार्टी के नेताओं के अगर बयान पत्ति और तोरे की पत्ति मैं कहता हूं के भगवा ही सब कुछ है अर बढ़ए अपना देन चाहिए इनको भी सुरेंद्र जी से बता देता हूं कि सुरेंजी वास्तों में अच्छे इंसान है लेकिन आप इंसे अगर कमरे में जाकर के पूछो गए तो यह कहेंगे कि अगर हमारे हिंदुत की अगर कोई आस्ता है तो भगवा है और प्रार्थविक्ता भगवा है अच्छा बताएगे खुदी लेकिन ये पार्टी के प्रवक्ता की रूप में वेटे हैं ये बता नहीं पाएगे ये तो आपके राजनीतिक चरित्र पर ही सवाल उठाने लगे款 तो आपके राजनीतिक चरित्र पर ही सवाल उठा रहा है कि पर्दे के पीछे जाकर करके आप अपनि कहेंगे धर्म मेरा नीजी विशह है विकास, राजनीती और सामाज इन नीतियों के लिए हम यहाँ पर बैठे हुए हैं अगर मैं मन्दिर में जाके पूजा करता हूं तो मेरा वो निजी विशे है, मैं टीका लगाता हूँ निजी विशे है, लेकिन वो टीका और वो चीजें मेरे विकास के काम में, राजनीती के काम में और सामाजिक कार्यों में बिल्कुल भी सामने नहीं आनी चाहिए, सुनील भरालास जी से मैं सिर्फ इतना ही निवेदन कर कि आप सब भगवा कर दीजिए लेकिन उसके बाद 3.5 लाग बच्चों को नौकरी तो दे दीजिए पुलिस के में भरती तो कर दीजिए महिलाओं के प्रती अथ्याचार को भगवे ही रंग से खतम कर दीजिए खतम तो कर दीजिए आज की डेट में जितने यहां से लेकर के उपर से लेके नीचे तक जितने गंभीर किसम के अपराद बच्चियों के साथ हो रहे हैं और जो जिनको कहीं न कहीं मैं संतों के उपर कोई टिपड़ी नहीं कर रहा हूं लेकिन संत बने हुए अपरादियों को भी आप क्या भगवा रंग सही बचाएंगे आप चाहे वो आसाराम हो चाहे जहासाराम हो और चाहे वो अभी दाती महराज हो चाहे वो इसके अलावा तकान आठाहन कषए तसमाम अब अगर आप इन सारी चीजों को रोक सकते हैं और पूरे प्रदेश को भगवा करना चाहते हैं तो करिए और एक बहुत बढ़िया सवाल उठाया उधेश जी ने कि 15 साल से मध्यप्रदेश में सरकार है 15 साल से आपका 36 गड़ में सरकार है पिछले 5 साल से राजस्थान में सरकार है 10 करोड रोजगार अगर आप देने के बाद उसको देश को भगवा करते तो हम मान लेते आज की डेट में किसानों की आत्मत्यादर को आप जीरो कर देते तो हम मान लेते सारे किसानों का आप करजा मुक्त कर देते तो हम मान लेते उत्तर प्रदेश के गन्ना किसानों का आप अद्धार का मून ले देते तो हम माल लेते मन्रेगा की मज़़ी डबल करके आप उनको भगवा गमचे देते तो हम माल लेते लेकिन यहां पर खाली आप भगवा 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 लेकर के धर्म को बदनाम करने का शाथ रहे हैं फुलिटिकल गॉमेंटेटर एक मिश्वा कुछ चाहते हैं यह पूरे पुलिटिकल गॉमेंटेटर को गईची कई अ गई हुआ है कर लिजे पीछे का परदा भी कर लीजे बहुआ किजे तब तक मैं बाकी सब लोगों से बात तो करूँ पीछे का परदा भगवा किजे पहले आप ठीक है एक है एक बात ही बता यह रामनों लोहिया ने जिन्दा कोमें कभी पांच साल इनजार नहीं किया करती है और जब बात कि आएगी तो उतरप्रदेश की जो जिन्दा कौम है क्या पांच सार इंजार करेंगी रशित देखे मैं आपको एक चीज बता हूँ आपने पूछा था यहां पर देखिए राजनीत को और रंग को रंग का मतलब है आप भारती राजनीत को इतिहास से आप देख लीजिए ध राजनीत भगवा करन अलग चीज है इसमें क्या सही है मैं बताता हूं राजपूर साहब ने यह बोला मैं उसको कॉंग्रेस का स्टेट्मेंट मानता हूं कि धर्म हमारा एक निजी मैटर है मैं बहुत सम्मान के साथ बोलता हूं कि कास सारे पॉलेटिकल नेता और पार्टि यह जो दोगलापन है आइडियोलोजी दा फिर भी निजे विशेथा राजनीत में भी सुन लीजिए अरे मिश्रा जी मिश्रा जी थोड़ा जवाब भी धहरे रखके जवाब सुन लीजिए ने पहले मेरी बात पूरी हो जाले दीजे ना सर मैंने आपको आदे गंदे सुन अर यह सरकारी विशे था ने ने आपके लॉजिक को आदे गंटे सुना सर हाथ जोड़के प्राथना हैं दस मिनट सुन लीजिए सर दस मिनट ने पांच मिनट में ही खतम कर दूँगा दो मिनट में ने तीवी के अपने सीमा होते हैं आप लोग हैं हम जंता हैं कुरासा कर रहा हूं मैं सारे पॉलिटिकल पालिटियों की बात कर रहा हूं कि यहां इंडियन पॉलिटिक में आप राजमीत से अगर धर्म जाती बात निकाल दीजिए उत्तर प्रदेश की विगास के मामले में दुर्दसा यही सबसे जाड़ा रही लेकिए भगवा एक बहुत तो गौह के प्रामरी स्कूल भी लाल रंग से रंग जाते हैं तोपियां भी लाल हो जाती है हर चीज हो जाती है जड़ा उन लोगों से भी पूछिये ना कि यूपी क्यों पीछरा आ गया उनका एक रंग हराबी ए रशे लाल और अपने अपने रंग में तो मेरे कह मतलब पॉलिटिक्स कर रही है और सबसे पहला मुद्दा है उनका चुनाओ जीतना चुनाओ जीत के जब सत्ता में रहेंगे तभी उनका आस्तित्य रहेगा इसके लिए वह हर रंग का हर चीज का वो प्रवेक प्रयोग करते हैं चाहे वह धार्मी को चाहे जाती पात के अधार प कर सकते हैं मैं बोलता हूं कि जब प्रथम जो है आजादी की क्रांती ही थी तो कमल का पूल था उसका भी रंग कहीं कहीं बगवा हमारा जब जंडा बना था तो आप जाके हमारे प्रथम प्रदान मंत्री पंडिक जवालाल नहरू जी से और बाबा साब अमेंटर से पूच कैंसे मजफ़ चाहिए मुझे टी वी पे जड़ा दिखाया जाय कि आप नाज लाल तोपी पहनी या पिर नई पहनी हुई है मुझा टीवी पर जाद देखना चाहता हूं कि उनकी लाल तोपी है पिर नही है जैसे मुझा जुडेंगे तो हम यह भी देखेंगे और दिखान कि कोशिश करेंगे कि उनकी लाल टोपी आखिरकार उसके सियासी मायने क्या है मुझफर खान हाँ दिग्ग्य मुझफर खान लाल टोपी है मुझे यह बताए अभी सब छोड़ दीजे भगवा हरा नीला पीला इस लाल टोपी का मतलब क्या है जो आपके सर पर है कि यह यह ताज एक जहां तक यह टाज और भगवा आपके लिए खाज आपके लाल से हुने दिकत नो उनके भगवा से आप न दिक ने मिलिजें बहले मिल लीजे बहगवा लाल गबेलिजाए है वो एक मधभी रंग है लेकिन भारती जन्ता पार्टी और RSS के लोग उस मजभी रंग के साथ सियासत करते हैं समाजवादी पार्टी का जो लाल रंग है वो हमारे सौर्गे निता राइन राइन जी ने अपने सर पे एक लाल कपड़ा बांदा था वो लाल कपड़ा आज हमने उसको टोपी का रंग दे दिया है जब देश के अंदर एक तानाशा सरकार थी और वो किसी की नहीं सुनती थी तो इसलिए उन्हों ने ये रंग बांद करके एक अंदोलन चुरू किया तो यह अंदोलन का कलर है इसको उस चश्में से ना देखें ये एक पार्टी का अपना कलर है अगर अगर आपकी टोपी जो है मजभब के साथ ना देखे जाए तो फिर भगवा को क्यों धर्म के साथ ने देखना है ये तकलीफ के बात इसलिए है कि जब भगवा चोला पहन के लोग देश के अंदर और खास तोर से उत्तर परदेश के अंदर मजभू, मासूब और बेपुसूब लोगों पर हमला करते हैं जब भगवा चोला पहन के जब उनको एक आजादी है जो बच्चिया हमारी पार्क में बैठी होती है वो भगवा कलर पहन के जब उन पर हमला करते हैं तो ये मर्यादा ये जब भगवादारी लोग चाहता हूं के जो ये समाजवादी पार्की के जो समाजवादी पार्की के तो प्रदेश में जितनी तरफोड कर रही है आपको नजब लिए थाखवा के कारण से पूरे देश के अंदर भर्तियन्ता पाटी ने जो पहले विचारी कभी जीवन में सोचानी एτο चैसे करोड परिवार गैस करने UX में दे दिया जानते हैं क्या विकास भातियन तपाटी जानती यह बहा सेस्च रहां जानती हैं तो मैंटे हम जाए सियासत में जरा सा पीछे भी जा करके एक बार तलाश लेते हैं अदिश एक बाद रता है क्या जवालाल नहरू, लाल बाहदुर शास्त्री, इंद्रा गांधी, राजीव गांधी, चौधरी चरणड सिंग इन सब लोगों के वक्त में भी सियासत को कोई रंग हुआ करता था जो समाजबादी पार्टी ने गलती किया, जो माया बती ने अगर बुलू करके गलती किया, तो आने बाली पार्टी उहीं गलती करें, उसके लिए इनको जन समर्थन नहीं मिलाता, उन पार्टी ओ के विरोध में मिला था, कि उन पार्टी ने जो किया, वो काम आपको नहीं करना है, और ये पूल को, टॉल को, इस पूलों को भगवा करम करने के लिए, कोई समर्थन बार्टी जनता पार्टी को नहीं मिला था, बार्टी जनता पार्टी के वडवक्ता ने जो कुछ यहां कहा है, कि भगवा का कलर है, क्या उसके रास्ट्रिये नेता इसका समर्थन करते हैं, मेरी बाति इनके रास्ट्रिये नेताओं से भी होती है, प्रदेश के नेताओं से आप यहां कि अपैसे आप करोगी कलपना अरे अंतर आत्मा में होना चाहिए कप्डों से नहीं होता है तुम्हारी समस्या क्या है भगवास है अपनी कारण मताईए अपना समस्या मताईए आप समस्या का देए भगवा पर क्यों टेरा है भगवा कर देरे एबाद ही रहा है और भगवा कभवा का यह को कीऊ कर रहे हैं सहघ्टारि वहरा है घडिश कव अई प्रिकार से आप ये भारतिय सभ्यता और संसक्रृति का इलगां जब हमारा जंड़ा बनाता हम जंड़ा अपना भगवा तो आपके जंडा में भगवा को क्यों दी गई सबसे ऊपर यह पूशा जैने सम्विधान निर्माताओं से और हमारे प्रथम प्रधान मंत्री से जिन लोगों ने आज तक बिरोग महीं किया वो देख करके हरान होगे कि उनके पीडियां आज के ने तो भगवा नंका बिरोग किया है जा करके देखिएगा आप लेगी तो भगवा कि प्रथम की सबस्दा बात कर रहे हैं किसारम निकास में बुदिया आप लेके बोड़ना चाहता हूं तो भगवा को आप लोग्यों तो भगवा का मतलब सारा कुई नहीं करता प्रथम नहीं करत तकता एकना डुक जाएं एकना टुक जाएं ठीक है आप सब लोगों जो उसके एकना डुक जाएं आप मार रुक जाएं सुनील जी सुनील जी मेरे कुछ सवाल का जवाद दीजेगा आप तहां से आते हैं खी अप कहां से आते हैं और आप ज bueno और दीजेगा मेरण आपने भगवा करन करके क्या बदल दियां मैं मेरट से शुरुआत कर रहा हुं उसके बाद आगे त송 जाओंगा एक सवाल का जवाब दीजे क्या आपने एक मुट जाटव जी एक मुट रुकिए आप क्या आपने मेरट के अस्पताल बदल दिये स्कूल बदल दिये शिक्षा व्यवस्था बदल दी क्या आपने क्या बदल दिये मेरट किसान परिवार से आता हूँ इसलिए मैं मेरट से निकल कर के बंदल्खंट जाओंगा बंदल्खंट कई अब इस अब फिर और दरजनों बार काई वह उत्तर पर जाईये बदाईयों नेमाफ किजे आप जाईये जाला उन पूछिये पूछिए पुराइनिया ने सुनिये सु बदेले पुछ जाएप जाएम जाएंगे तो मैं आपको बता जाहता होगा। सर सुनिए सर सुनना पड़ेगा आपको सुनिए अब वहां जाये वहां जा कर देखिएगा वहां की जो पत्रीली जमीन जो बंजर हो गया ना वहां पर घास की रोटी खाते हैं किसान वो रोटी जो होती है वह भगवा रंकी नहीं होती सर वहाँ पर जो पानी के लिए जो भूख है न उसका रंग भगवा नहीं है सर आप मेरट से आते हैं मेरट में मैं हॉस्पिटल्स की रिपोर्ट आपको भेजूँगा वहाँ पर जो मौत होती है न उसका रंग भगवा नहीं है सर और हाँ आप लोग भी उसका लाल भी नहीं है और सार जाटर जी वो नीला भी नहीं है और मुझदफर खान साथ लाल भी नहीं है उसका सिर्फ एक रंग है और एक रंग है जिंदगी का वो रंग क्यों नहीं दिखता आपको सुनील भराला जी आपको वो रंग क्यों नहीं द आपके घर में सदस से कितने हैं आप आप सांत होगे नहीं होगे जानते हैं सर जानते हैं अगर आपके घर में आने वाली जो नसले होंगी मेरे दौा है कि वो सब अच्छे रहें वे थे हत्र रहें सेहत मन रहें अच्छे शिक्षा पाएं लेकिन आज की तारिक में अगर वो सुनना होंगे न सर अपने हमारे भुजर्ग भगवा को विकास से भी उपर रख रहे हैं हमारे अपने भविश्व से भी उपर रख रहे हैं तो शायद यकीन जानी उन्हें शरमिन्द्गी हो रही होगी बराला जी मैसच बता रहा हूं फोन कीजिए आप अपने घर पर अगर वो डिबेट देख रहा है हमारी तो फोन कीजिए आप उसका तरक मत दीजिए हमें तरक मत दीजिए मैं रासित भाई आपसे कहना चाहता हूँ मैं बताना चाहता हूँ आपको आप जो भगवार विकास की बात कर रहे हैं विकास भगव चार साल में विकास हुआ है और उत्तर परदेश में 14 महिने की सरकार 14 महिने की सरकार पूर नहीं हुई अभी जो काम चल रहा है उत्तर परदेश के अंदर आप कलपा नहीं कर पाएंगे यह भागवाधारी कर रहे हैं इस परसेंट वरते क्या आप किसानों की आज मत्या की जए अधर 42 परती क्या दस करोड़ रोजगार दे चुके होते हैं आप लोग पैट्रोल के दान 85 रूपाय हो गए होते क्या आप पहले सुने आप पहले बोले भाई आप हमें बताईए उसक किसानों के बैटे हो आप रश्चाचारी उत्तर परदेस्ता कितना जूट बोलो पर जाकर रहे हैं और विकास के पहिए पर जाकर देखो आज चल रहा है अब किसानों के बश्चोंगी तो बात कर लो कितने लोगों के बात कर रहे हैं अगर हिम्मत हो तो ले करके देखो ना भारत के परदान मंत्री के द्वारा जन उसी केंद्र ऐसे रोजगार सर्जन दिये भारतिन्ता पार्टी ने आपने किसान विकास के दो इस्ताफिश कर रही है भारतिन्ता पार्टी हर तैसील इस तर पर आप देखें लिकर जाएगा उसको आज लोकरी देने का काम करेंगे भविश्चनों ये देखिए आप जाकर के करने करने के बाद गन्ने के किसानों का पैमेंट करेंगे अभी आठ हजार करोड पे दिया है आप जिकास कर रहे हो आप लोग ये ये सब भगवाधारी कर देगा और सब्सक्राइब करके आज की सिमाव को देखिए एक माट की जारान जाताव के पास में ने गया हूं अभी भगा बाद जिए थोड़ा सा वकग दीजे मुझे हम साड़े नौ बजे तक शाथ में जैरान जाटा मुझे बता है यह मैं तो चुप्चा बेठा रहता हूं भाराला जी भगवा भगवा कर रहे थे ह। आप चुप्चा भी बटते हैं आप चुप्चा बटते हैं एक आप जो लोग बैंके थातों से तरफगें उनके हमने जीरो पोइंट पर बैंके गुरवादारियों कि मैं भी हूँ जैराम जाटा एक बात ही बताईएगा अगर बाबा साब भीम राओं बेटकर जिन्हें आप लोगों ने नीला रंग दिया सम्विधान के निर्माता और मुल्क एक ऐसी शक्सियत जो एक लिजेंड है और हमेशा ही हमारे दिलों में रहते हैं ठीक है उन्हें आपने रंग दि को देश ना दिया जाता आपको दिक्कत क्या है? कि इस डेषİम में साथ द्धरमों को माना जाता हैं तो छ यहाज़ जातियां हैं एक सो घास बाइज भाशा हैं हुप सब की अलग संस्कृतिय अल зах सब प्रतिय तुछ एHeज सर अलग मना जाते हैं अपने तरीके से उकरने करते हैं कि इस देश की विशेष्टा यह ने थमने एकता है और मस्टेरी स्वेश्टानियों यूद्ण अपनी भासा को हमारो पर थोपने लग जाए कि नहीं आपको हमार जैसा हम एंगेगा वैसा ही ठाना पड़ेगा जैसा हम बॉलेंगा वैसे बोलना पड़ेगा हम अगर हम इस तरह की भासाओं का उप्योग होता है इस तरह की जबरस्ति थोपने का वो किया जाता है तो इस हम इसके विरोध करते हैं हम उनके किसी भगवारंग से कोई विरोध नहीं है लेकिन इस देश में 6000 जाती है और 112 भासा बोलते हैं लोग तो सबको एक जैसे उसमें जिसकी जैसी संस्कृति हो उसको वेसा पना पालबत आप जबरस्ति जबरस्ति उसको एकदम ठोपने का काम कर रहे हैं कि नहीं जैसा हम पहने वैसा हिए तुम पहन कशा है यह वह और भगवा को वह हम स्विकार नहीं करेंगे क्योंग्य हम वाग मतलव कर को निए ध्वित अग्व करने रहा है कि कोई उनको और नहीं मांता हूं भाबा साथ हो जी क्योंकि निला रंग पर दिखा यह तो आपको यह बताये ना करान नीला करन और नीला करन रही जगा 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 जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-वह बहुती नजर नहीं आती है हर कुर में जुछा चाहिए! आप रेसं स्थाए, बार में तका टोण्यार प्रार्फाग आट भगवा कर अहरा है बार में पगवा डेमर दॉक रहे जिए ओम्भा अच्छ सánhटी tive historically धर्वा एक हेता हम कि इस नहीं दोत आखले माशायत है एक जोत जडिये है आते समझना चाहता हूं राटिशी के जल्दी बोलिए मुझे अफदेश जी के पास बीजाना है जल्दी राटिजी राटिजी मैं ये पूछना चाहता हूं के इने जाटव जी को किसने विवस किया भगवा पहनने के लिए नहीं हम तो रही पहनेंगा इनसे ब पूछें आप एक पाप करता है कि किसी के साथ कोई नी करता है ने प्यारसे है सुनील जी सुनील जी जैराम जाटव एक नडुकी है ना जैराम जाटव अगर आपको जैराम जाटव प्यार से जाकर के अगर नीले रंग का कपला गिफ्ट करते हैं तो पहनेंगे आप पैनेंगे या नहीं क्यों पैनेंगे नियला रंग पसंद नहीं है मेरी सियासत को को नहीं करता जाटव हूँ पातर को नहीं करता गयांसा पूर नियारंग को नीजा बुड़ जान बत आपके विचाधारा जो है वो रंग सही जुड़ी है आपके विचाधारा जो है विचाधारा जो आपकी है वो रंग सही जुड़ी है आपके सर्मान नेता नेन्रमोधी के सरीर पर नीले रंग के कपरे देखे आए देखा है नीला रंग का बंडी पहंते हुए देखा है आप यह और शु को संघब नियर आइ मैंने हम आगोड कर एक ड्वानी के शली कर भानी के हाई। वाणिप्पन का एक जाए। यह सुन पापने मτιंटों है да बंटेड, यहरी खुला टुक रुक जैं- वाणिप्पन का कंशलना चाहंगा रहांगा है हिंदुस्तान जो की हिंदुस्तान जो की दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत रहा है और हर एक पॉलिटिकल पार्टी की कुछ परस्टनलिटीज और कुछ रंग पेटेंट क्यों है मसलन बाबासाब भीमराम बैटकर वो बेस्पी मिता है करेंट नील रंग उनकार पेटेंट बंचेंट Dopo सुनते जाहें एक माझ सुनते जाहें एक माझ उनकार युझे भरॉला-जी का पेटेंट वह जो है वह बढगixa रंग है राम मनोहर लोहिया जेपी और लाल रंग है वो मुझफर खान का पेटेंट है महात्मा गांधी जो है वो सुरेन सिंग राजपूर जी के पेटेंट है यह पेटेंट जो है यह जुड़ा कैसे है राशित देखेंगे हैं और आपको हम लोगों को आंसर मिल रहा है कि र भाबा साथ भीम राम बेटकर ने कभी पेटेंट नहीं कराया उन्होंने कभी नहीं बोला कि केवल एक अमुक तपका मुझे माने सेम चीज यह जेए भागवा भी भागवा ने या भागवा को जिन लोगों ने बनाया आप यह देखें राम चंद्रजी होगा या कोई और है dónde भागवा ने कर ऐश कार राजनीत करण क मैंने आपको अभी एक लट लूग भागवा को मऊने और कोई लोग ख़की मुक्तश नहीं कर चकते यह हैं रंघों का राजनीत उकरण ठर्भी एक सपड़ हृट्स डरर दिया का वहां पे धर्म, चुनाव में धर्म एक चुनावी मुद्दा बन जाता है, एक सामाजिक समस्या बन जाती है, जिसको ये पॉलिटिकल पार्टियां बोलती है, कि इसको दूर करना बहुत जरूरी है, ये उनका एक पॉलिटिकल मिशन बन जाता है, क्योंकि ultimate goal इनका ये है, वि पेटेट के बल बीजेपी वालों ने करा लिया, बाबा साहर अम्रेट कर वालों ने ऐसा कोई लीगे डाकुमेंट नहीं है, उनका पेटेट के आज चिसनके लिए पार्टी ने कर वालिया, तो ये जो अच्छे चीज के लिए डेवलप करिये तो माना जाए लेकिन जब आप को रिलेशन कलर को और इन सब चीजों को डेवलप करते हैं और उसको एक सेपरेटिव लेबल तक ले जाते हैं और उसमें हिंसा आ जाती है कि जराशा किसी ने कुछ उसके ऊपर बोल दिया तो मार फिट के लिए खतरनाक है और ये इनके प्रकारण वाली बाई हुक और बाई प्रुक जो राजनीत आज कल चली है कि कैसे भी करके हमें सब्सक्रार बनानी है उसके लिए इन सब चीजों का यूज कर रहे हैं ये लोग एक और आपका प्रोशन था नेताओं के नाम को लेके देखि करने वाले लोग पढ़े रहते हैं समाजवादियों को मैंने वो देखा है डॉक्टर रामनहर लोया उनके पड़िवार का कौन सदस्याज राजनीती में है तो जो पार्टी अपने पूरी पार्टी का पड़िवारी करन कर चुकी हो और रामनहर लोया और राजमरायन का कैस अगर वो देखिए महात्मा गांधी का तो तो इसमें दुनिया मानती है और मैं नीजी रूप से पता रहा हो कि मेरे पर किसी एक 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 जटी का सबसे ज़धा परभाव परातों महात्मा गान्धी का गान्धी तो आज सब लेते हैं लेकिन गांधी को सभी ने स्विकार कर इसलिए अग्याश की करने लिया है अगर वह रावन वह है कि किस्टिक में में अगर और चौदरी चरण سिंग साथ होते कांगरेश अगर आज महात्मा गांधी के साथ होती भाथ्य जंता पार्टि दिन दयाल उपाध्याया के साथ होती तो डेंची का चडित रहें तूसरा हो क्या बाबा साहब अमेटकर हमेशा नीला कोट पांते थे राम मनोहर लोहिया जी क्या हमेशा लाल रंका ही कपड़ा पांते थे ऐसी कोई चीज थी क्या भगवा का तो मैं फिर भी मान सकता हूं कि हजारों साल से इंडिया में जीतने भी साइंटिस्ट उस टाइम के रिशी मु नगसे कहीं ज़या तो आपको होगा है यहला मुझे बढ़ाव मैं जयाता है कि तुकि और अजून आज जाते हैं इसलिह horse सवाल एं जवाब देंगे हम पूरी नमायड में प्रभूश्री राम को किटनी बिवार कुछाता है बस यह बता दीजे फूरी रमाय ने में प्रभूश्री राम को कितनी बार क्रोध आता है आप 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 इसका मतलब अंतर नहीं समझ पा रहे हैं भागवान सेरी राम और सामान्य मनुस्य में आप अंतर नहीं समझ पा रहे हैं ने, ने, मैं बस एक, ने, ने, हमारी और आपकी प्रभू श्री राम के सामने तो कोई बिसाथ ही नहीं है, पुरुशोत्तम राम, अर्यादा पुरुशोत्तम राम के सामने मेरी और आपकी कोई बिसाथ नहीं, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहा है, आप मेरे सवाल का चाहना, आप तुedar कんで cáना चाहते हैं, मैं मैं बताता हूँ, जानते हैं, प्रभूर श्री राम को क्रोध कुरी रामाण में से एक बार आया है तब जब समंदर उन्हें रास्ता नहीं दे रहा होता है, और तभी एक बार उन्हें बहुँ सद्धाकर क्रोध ह hamd a जब समंदर उन मतलब आपका अर्थ क्या है और मैं रासिद भाई आप से पूछना चाहता हूं कि ये क्रोध का जो आपके सामने प्रसन आया है ये प्रसन कहां से आ गया आप लोग प्रोधेत हो जाते है ना भगवा धारन करके आप विकास की बात कर रहे हैं को नहीं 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 ऐसा नहीं है ऐसे तो रहे हैं आपको दो बाते कहना चाहता हूं केवल जो आपके ये सवाल है जहां भगवा करन की बाता पिर रहे हैं मैं आपको बता देना चाहता हूं ये भगवा करन करने वाले की जो बता रहे हैं जिसको ये विकास के लोग है भारत के परदान मंत्री आदर्णिया नरेंद्र मोदी जी से शीक लेनी चाहिए बीज़ाश पर राजनेतिक और राजनेतिक दलो और राजनेतिक मैं कहना चाहता हूं रासीद भाई ये बात बिल्कुल इस पश्टूप से कह रहा हूं बारत के परदान मंत्री आदर्णिया नरेंद्र मोदी जी से शीक लेनी चाहिए के विकास की जितने विकास कैसे होते हैं रोजह गार के सरदन कैसे हो रहा है सुरेंद राजपूद कुछ कहना चाहते हैं सुरेंद राजपूद कुछ कहना चाहते हैं सुरेंद राजपूद बहुत देर से कुछ बोल नहीं रहा है सुरेंद राजपूद बहुत देर से कुछ बोल नहीं रहा है सुरेंद राजपूद बहुत देर से कुछ बोल नहीं र आजादी के बाद देश में सबसे ज़्यादा राज करने वाले राजडेता आप और ऐसे में क्या जवाब नहीं देना चाहेंगे सच्चाई यह है कि अगर विकास इनको नहीं दिख रहा है सत्तर साल का तो मेरे ख्याल से इनको क्या कहा जाए नजर का फरक है नजरिये का फरक है तो यह जाने इन्हें भाखडा नंगल डैम से लेकर के आज तक चाहे परमानु पोखरण परमानु विस्पोर्ट हो चाहे एक एक जाने तो आफ रहा है और इस बात को लेकर के हमारे तमाम मतांतर रहते हैं इते हैं अव्धेश यह नहीं हुआ है और सकता है यहां पर अभी जो सबसे बड़ी बात है सुनिल भराला जी से में दिक्कत नहीं है क्योंकि सुनिल भराला जी को भी पार्टी का गाना है लेकिन जो हमारे पॉलिटिकल कमेंटेटर है मिश्रा जी इन्होंने बड़ी चतुराई से भगवा के नाम पर जिस तरीके से चारण गिरी कर रहे हैं भारती जनता पार्टी की तो क्या भारती जनता पार्टी का रंग भगवा है क्या हमने कहां भगवा का बिरोद किया भगवा हमारा धार्मिक और उस धार्मिक रंग को ले करके, हमारी आस्था को ले करके, आप क्यों चोट करना चाहते हैं? तो दीले रंग की शर्ट पहन करके, और नीले रंग की टाई पहन करके, आप बात करो, तो क्या आप बाबा साहब हो गयो? अब इस तरीकाई भाशा का इस्तेमाल मत करो रंगों को लेकर के आपerson को आरे बार्ति जनता पाटी के तोASTंतर हैं आपके बीचे से इस फोरम का इस्तेमाल मत करी यह यहां पर बड़ा निवेदन है आपसे कि आप विकास की राधिती कराईए आप लड़कों को भगवा क्यानम शट दे दीजे टी शट दे दीजे लेकिन रोजगार के साथ दे दीजे आप किसानों को भगवा कलर के लिफाफे में रख करके उनका जो गन्य का मूल्य है वो दे आप जाकर के बच्चों को दवाईयां जो बच्चे गोरखपूर में औक्सीजन की कमी से मर रहे हैं आप उनको भगवा रंग के सेलेंडर में रखके औक्सीजन दे दीजे आप AC जो है भगवा लगा करके कानपूर में ICU में लगा दीजिए हमें कोई आपत्ती नहीं है भगवा किसी की बपौती नहीं है हम भगवा के बिरोधी नहीं है बहुत इसपस्ट बता दे लेकिन जिस तरीके किसे सरकार का जो काम चल रहा है कि आप मूल मुद्दों से भटका जिए राशिद भाई भी बात करेंगे राशिद भाई ने बात आज की डेट में गरीबी असिक्षा बेरोजगारी महिलाओं के प्रति बढ़ते अत्याचार इसकी नहीं की इन्होंने भगवा रंग की बात की सच्चाई यह तिरंगे को लेकर के गिज तरीके के राजदीती मिश्टर मिश्रा कर रहे हैं यह शर्मनाक राजदीती है तिरंगे में भगवे से सफेज से या हरे से क्या मतलब है भारत की आनबान शान को लेकर के आप अगर इस तरीके के प्रशन उठाएंगे मिश्रा जी तो सोचिएगा इससे पहले कि हो सकता आपको कोई सरकारी पोस् अब आप सुनने का धेर रखिए आप सुनने का धेर रखिए खाली इस तरीके से बाते करने से टेलीविजन चैनल पर कुछ नहीं होगा आज की डेट में आप ठोस योजना दीजिये वर्तमान सरकार को पिछले चार साल में क्या वर्तमान सरकार 10 क्रोड रोजगार दे पाई क्या पेट्रॉल और डीजल महगाई की खात्मा कर पाई क्या यूएन में पर्मानेंट सीट ले पाई क्या कश्मीरी पंडितों को वापस कर पाई सरकार उनके घरों पर क्या कश्मीर में पाकिस्तान को नाबूत कर दिया हमारे जवानों के बदले जैश के क्या सौसर उठाल इन बातों को आप सवाल नहीं करेंगे, आप सवाल करेंगे भगवा रंग, अरे भगवा का बिरोथ क्या आप से ज्यादा भगवा मेरा निजी विशेय धर्म है मेरा, मैं आपको बताता हूं, राजपूर साब खतव है अगता, आपने कवीता सुनी है, नहीं सर प्लिस कवीता तो इस चीज भी मानता हूं, कि कहीं नहीं अपने विगास के मुद्दे पे बीजेपी उतना अच्छा परफॉर्ण है, यह मैंने बोला है, तो इसमें चाट करता कि क्या लात आ गई है, आपने लिंगायतों को, आपको बुटा क्यों लगता है, तो क्यों नहीं बुटा करता है, तो इसमें कौन सी चाट करता की बात है सर, तो सर जा के पूछें अगर बगवा का सारा आप जैसे कमजोर लोग लेते सर भगवा कभी कमजोर नहीं हूँ हुए है जो कमजोर है अगर भगवा कि अप्रवा इस को कुरिए सर शायद आप कमजोर इसे निया हूँ क्योंकर पाल्टी निएική अस्था का विसए अपान कंड़िया है और ये में ऑँ कि आहिया हुआ है में जदता है सुनिल भ liberalna गोशिन जिलेता है खरोगल को शान्धिम है में शुर söz अजन तीम एम कराय गगा। बज़ो के बाते हैं दो चाहता हुए कर दो के बाते हैं जी ये मैं ज़ना जायता हुए कि बात कहना चाहता हूं कि भारतियान इन्हों ने अपनी सरकार की उपनेफिदी बताई इन्होंने भगवा को निजी मामला बताया मैं तुनेंद्र जी कि इस बात से सहमत हूं बिल्कुल इसमें लो डाउट है लेकिन मैं दो बातें से यह पूछना चाहता हूं कि हिंदूस्तान के अंदर जो बेरोजगार गरीव जुगी जोपड़ी बस्ती मलीन में रहने वाले परिवार थे और कोंग्रेस लंबे समय यह उनके प्रदान मंत्री को इनके नेताओं को के उनके गरीबों के बैंकों में खाते खुल जाए हिंदूस्तान के 30 करोड़ परिवारों ने खाते खुले भारत की चार साल की सरकार में आधर ने नरेंदर और परदार मंसरी जंधर योदिना के बाद्जम से हैं इस करोड़ परिवारों खाते हिंदुस्तान के अंदर भारत के आप इन परिवारों के सपने थे के वो बैंक का खाता नी खुर सकता आप रिकास की बात कर रहे हो क्वंन हो कि प्ला दैनले कर लियीलयों दोसरी बात धिन हो लिया तेंध अरय 2005 की सुचना अभीकार का कानून के साथ आप कुछ खाने को दोगे नीजोगे उनको जो गारीबडी जोपडीयों में ले अपने गार्व चुललाइं को रिखने लेकिन लेकन मैं कह रहाएं आप ये भारत के परदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी के दुवारा दिया गया है आप समझिए आज चलिए करेंगे आप 6 करोड परिवारों को गैस का सुनार कनक्सन देगी हमने इतने करोड बैंक भादेग वले 6 करोड गैस कनेक्सन दिये और इसका मतलब क्या यह समझ लिया जाए अब रुक जाएगा अब रुक जाएगा अद्धेश कमार जी सुनील भराला मुझफर खान जाराम जाताओ जी एक हैं मिश्रा और सुरेन दाटकूर जी आप सभी का प्राइम टाइम में एफम न्यूस पर जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया है ठीक है आप सभी क बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए लेकिन यहां पर एक सवाल अभी भी रह गया और वो सवाल जो कि प्रदेश का है 22 करोड की आबादी इस वक्त यह सवाल जरूर पूछना चाहेगी कि भगवा से हमारे घर पर जो जो भी हमारे घर का क्या किचन बदल जाएगा हमारे थाली की क्या रोटी बदल जाएगी क्या हमारे लिए शिक्षा के अलावा जो बुनियादी जरूरत की चीज़ें क्या वो हमारे लिए बदल जाएगी क्या रोटी कपला और मकान की का जो सवाल है हमारे लिए क्या बदल जाएगा और वो रंग इतना ही कहता है कि दो जुन की रोटी मेसर हो जाये तो बड़ी बात है। घर चल जाए तो बड़ी बात है। जिम्लेटी हो बहतर शिक्षा और बहतर स्वास मिल जाये तो बड़ी बात है। निता जी आपके लिए समझना बहुत जरूरी है कम शब्दों में ही इनी सवालों के साथ और इनी बातों के साथ छोड़ करके जाओंगा लेकिन आपसे फिर मुलाकात होगी सुमवार को शाम पांच बजे राशिद वसेज राजनीती में और रात आट बजे प्राइम टाइम हम झाये सुमझे भिए में मुलाकात को शाम टाइम होगी बात जरूरी मँझे धितक ÓAL